कपूर यानी कि camphor, जिसे सुबह शाम हम पूजा में इस्तेमाल करते ही है, जिससे हमें मानसिक शांति प्रदान होती है, घर में पॉजिटिविटी भी क्रिएट होती है। ऐसे ही घर में एटलीस्ट दो बार कपूर जलाने से वायु शुद्ध हो जाती है। कपूर दूषित हवा से फैलने वाले रोगों से बचाने के साथ साथ मच्छर और मक्खियों को भी आने से रोकता है। ऐसे ही ये कपूर हमें सिर्फ बीमारियों से ही दूर नहीं रखता, घर में कई ऐसे मुश्किल काम होते हैं जो इस कपूर की हेल्प से पूरे और आसान हो सकते हैं। जैसे कि जब भी हम कोई धूप वगैरह जलाने की कोशिश करते हैं तो इसे जलाने में दो से तीन माचिस की तीलियाँ तो वेस्ट हो ही जाती है, लेकिन फिर भी ये धूप प्रॉपर तरीके से जलती नहीं है। तो इसे इंस्टेंट जलाने के लिए आप इस्तेमाल करें ये कपूर। तो एक कपूर की एक छोटी सी टिक्की आप इसके ऊपर रख दें और सबसे पहले इस कपूर को ही आप जलाएं। आप देखेंगे जब तक ये कपूर जल रहा है तब तक ही ये धूप अच्छी तरीके से जलने लगेगी। इसके लिए हमें ज़्यादा माचिस की तीलियाँ भी वेस्ट बिल्कुल नहीं करनी पड़ेगी। देखा आपने, इस कपूर की हेल्प से अब इंस्टेंट ये धूप जलाना आसान हो गया है। किचन में अगर किसी ड्रॉअर में या फिर कैबिनेट में जहाँ पर भी हम शहद, जैम या फिर चीनी के वगैरह जार रख देते हैं या फिर कई बार ऑयल का कंटेनर वगैरह हम रख देते थे, तो उस जगह पर बहुत ही जल्दी चिपचिपापन आ जाता है। इसी के कारण चींटी आने लगती है। स्पेशली बारिश के मौसम में मक्खियाँ, मच्छर या फिर छोटे छोटे फ्रूट फ्लाइज भी उस जगह पर बहुत ही जल्दी आने लगते हैं। तो ऐसा ना हो, इसके लिए आप ले ले हल्का थोड़ा सा गुनगुना पानी और इसमें एक से दो टिकिया आप कपूर की हल्की क्रश कर कर डालें। इस कपूर को आप इस पानी में अच्छी तरीके से डिज़ोल्व कर ले। अब आप ले ले कोई नैपकिन और इसे इस पानी में थोड़ा सा डिप करके ले ले। अब इसी कपूर के पानी से आप आपके सभी शहद के बॉटल्स, चीनी, जैम या फिर ऑयल के जो भी कंटेनर्स थे जिसके ऊपर काफ़ी फ्लाइज वगैरह बैठती थी, मक्खियाँ वगैरह आती थी, उन सारे जार्स को आप इस पानी से साफ़ करें। तो आप देखेंगे कपूर के पानी से इन जार्स को साफ़ करने से इसके ऊपर बिल्कुल भी चींटियाँ नहीं आएंगी, फ्लाइज वगैरह नहीं बैठेंगे और इसी के कारण हमारे कंटेनर्स और ड्रॉर्स भी बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं होंगे। इसी कपूर के पानी में आप थोड़ा सा विनेगर ऐड करें और इसे किसी स्प्रे बॉटल में भरकर आप आपके किचन के काउंटर, किचन का सिंक या फिर सिंक के नीचे जो भी एरिया होता है वहाँ पर आप इसे ज़रूर स्प्रे करें। इसके इस्तेमाल से जो भी चींटियाँ, मक्खियाँ, कॉकरोच वगैरह होते थे, बहुत ही बैड स्मेल बारिश के मौसम में हमारे किचन में आती है, वो भी नहीं आएगी। इसके साथ साथ जहाँ पर ज़्यादातर चींटी आती है, जैसे कि हमारे घर में जो भी इंडोर प्लांट्स होते हैं, जहाँ पर डस्टबिन वगैरह रखे होते हैं, वहाँ पर आप इस स्प्रे का ज़रूर इस्तेमाल करें। इससे मक्खियाँ, मच्छर, कॉकरोच या भी जो भी बैड ऑर्डर किचन में आती है उसे भी दूर करने में मदद होगी।
डेली फर्श को पोछा लगाते समय जो भी पानी हम यूज़ करते हैं, इस पानी में आप थोड़ा सा नमक और एक से दो टिकिया कपूर की ज़रूर मिलाएं और इससे आप डेली फर्श को पोछा लगाएं तो इससे काफ़ी सारे बैक्टीरियाज को दूर हटाने में मदद होती है। बालों पर लगाए जाने वाले नारियल तेल को हल्का गुनगुना करके इसमें आप एक से दो कपूर की टिकिया मिलाएं और फिर इस तेल को आप बालों पर लगाएं। कपूर में anti dandruff, anti fungal properties होती है, जिसे लगाने से बालों का झड़ना, स्काल्प में खुजली होना, डैंड्रफ होना, ऐसे कई सारे प्रॉब्लम से तो ये छुटकारा ही देता है। इसके लिए कम से कम हफ्ते में एक बार आप कपूर मिलाकर इस तेल से बालों की ज़रूर मालिश करें। ऐसे ही इस तेल से अगर आप पाँव के तलवों पर अगर जलन हो रही हो या फिर क्रैक हील्स की प्रॉब्लम हो तो उस पर आप इस तेल को लगाएं, या फिर जोड़ों का दर्द का अगर आपको प्रॉब्लम्स हो तो वहाँ पर भी आप इस तेल से ज़रूर मालिश करें, इससे काफ़ी राहत मिलती है। सो, देखा फ्रेंड्स, ये कपूर जो हम सिर्फ पूजा में ही इस्तेमाल करते हैं, इस कपूर के काफ़ी ऐसे फ़ायदे हैं जो हमें बीमारियों से भी दूर भगाते हैं, घर की कई सारे प्रॉब्लम्स को दूर करने में भी ये फ़ायदेमंद होते हैं। तो इस कपूर के फ़ायदे अगर आपको यूज़फुल लगे हो और मेरी ये मेहनत आप तक पहुंची हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए और ऐसे ही यूज़फुल कंटेंट देखने अगर आपको अच्छे लगते हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सब्सक्राइब बटन के आगे एक नोटिफिकेशन बेल है, उसे भी प्रेस करना ना भूलिए।